Hello everyone, I am Ayushi and welcome to my channel Splendid Food Temptation. आज हम बनाने वाले हैं जमशेदपुर और कोलकाता का बहुत ही फेमस भोग खिचड़ी, जो कि दुर्गा पूजा में हमें अष्टमी और नवमी के दिन पंडाल में खाने को मिलता है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। सब्सक्राइब करें Splendid Food Temptation को और बजाइए घंटी, ताकि चैनल पे आने वाले सारे नोटिफिकेशन एंड अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएँ।
भोग वाली खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन हीट होने रख दिया। अब मैं यहाँ पे ये सरसों तेल डाल रही हूँ। जब भी भोग वाली खिचड़ी बनाएं सरसों तेल में बनाएं, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा यहाँ पे हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। इसकी सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से चेक कर लें। 1-2 मिनट तक इसे भून लेंगे। खड़े मसाले यहाँ पे अच्छे तरीके से तड़क चुके हैं। अब हमें यहाँ पे सब्जियाँ डालनी है। मैंने यहाँ पे गाजर लिया है, आलू, फूल गोभी। अच्छे तरीके से हमें इसे पका लेना है। सब्जियाँ यहाँ पे पक चुकी हैं, आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़े से बैगन। मैंने इसे लास्ट में इसलिए डाला क्योंकि बैगन जो है वो जल्दी गल जाता है। और यहीं पे डाल देना है टमाटर। सब्जियां आप अपने मनपसंद इस भोग में डाल सकते हैं। और अब हमें डालना है मूंग दाल। इसे मैंने रोस्ट करके भिगो के रखा है, ये 200 ग्राम है। और अब हमें ऐड करना है गोबिंदो भोग। ये खिचड़ी वाला चावल होता है, इसे भी डाल दें। मैंने इसे भी 200 ग्राम ही लिया है। अच्छे तरीके से हमें सब्जियों के साथ इसे मिला लेना है और 5 मिनट तक इसे पका लेना है। मैंने चावल और दाल को सब्जियों के साथ अच्छे तरीके से पका लिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे कुछ सूखे मसाले, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर डाल दें इसे। और यहीं पे हमें डालना है 1 टेबलस्पून चीनी। चीनी टेस्ट को बैलेंस करेगा और फ्लेवर अच्छा लाएगा। मिक्स कर ले इसे अच्छे तरीके से।
मैंने सूखे मसालों को चावल और दाल के साथ अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हमें यहाँ पे डालना है पानी। तो मैंने 200 ग्राम्स चावल और 200 ग्राम्स दाल के लिए टोटल 1.5 लीटर गर्म पानी का यूज़ किया है।
इसे अच्छे तरीके से एक बार मिला लें और इसे लोअर टू मीडियम फ्लेम पे 15 से 20 मिनट के लिए पका लें, क्योंकि खिचड़ी जो है जितनी धीमी आंच पर पकेगी उतनी ज़्यादा स्वादिष्ट होगी। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और खिचड़ी यहाँ पे हाफ पक चुकी है। हमें इसे कवर करके और 15 मिनट्स तक के लिए पका लेना है। 15 मिनट हो चुके हैं, चलिए देख लेते हैं खिचड़ी को। आप देख सकते हैं खिचड़ी यहाँ पे अच्छे तरीके से पक चुकी है और इसमें कलर भी अच्छा आया है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़े से गरम मसाले, हरा धनिया और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़े से रोस्ट किए हुए घी में करी पत्ते, पीनट्स और काजू। ये ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी इसे बना सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और हमारा भोग खिचड़ी बनके बिल्कुल तैयार है। सो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे खिचड़ी को हांडी में सर्व किया है, साथ ही मैं यहाँ पे खीर भी मैंने रखा है। ट्रेडिशनली तरीके से इसे ऐसे ही सर्व करते हैं और दुर्गा पूजा पंडाल में हमें इसी तरीके से मिलता है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।